नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। आप सबके एग्जाम के लिए polity की एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास लेकर हूँ। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि भारत में संविधान सभा का गठन कैसे हुआ था, कैबिनेट मिशन के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। इससे पहले की क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं संविधान क्या होते हैं, संविधान के प्रकार क्या होते हैं, भारत का संविधान कैसे, भारत में पहली बार संविधान सभा की मांग कब हुई, अलग अलग टाइम पे क्रिप्स मिशन आया तो कभी अगस्त प्रस्ताव आया तो कांग्रेस ने कब स्वीकार किया, तो महात्मा गांधी ने क्रिप्स मिशन को क्या किया, ये सब चीज़ें इससे पहले की क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक इससे पहले की क्लास को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर देख लीजिएगा। अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। मुश्किल नहीं है दुनिया में कुछ भी, तू जरा कोशिश तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा हिम्मत तो कर। जिस चीज़ के बारे में जो सपना अगर आप सोच सकते हैं तो आप उसको पूरा भी कर सकते हैं, आपका कुछ भी ड्रीम हो। और ये क्लास जो होगी ना polity की बेसिक लेवल से हाई लेवल तक की है। अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन आपसे बाहर नहीं जाएगा। अगर आपके एग्जाम में कैबिनेट मिशन से क्वेश्चन आएगा तो इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछेगा। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स बनाइएगा, मेहनत जरूर करिएगा। देखो, भारत में संविधान सभा की मांग पहली बार 1895 में हुई थी। 1934 में प्रत्यक्ष रूप से हुई थी मानवेंद्रनाथ राय के द्वारा। 1940 के अगस्त प्रस्ताव में अंग्रेजों ने पहली बार संविधान सभा की मांग को स्वीकार किया। 1942 में क्रिप्स मिशन आता है। क्रिप्स मिशन को महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था। जवाहरलाल नेहरू ने टूटते हुए बैंक का चेक कहा था। 1945 में वेवेल प्लान आता है। ये सब भारत में कहीं ना कहीं संविधान सभा के गठन के लिए आ रहे थे, लेकिन ये सब भारत में संविधान सभा के गठन में फेल हो चुके थे। अब इस पश्चात 24 मार्च 1946 को एक मिशन आता है। उस मिशन को हम कैबिनेट मिशन के नाम से जानते हैं। कैबिनेट मिशन 3 सदस्यीय मिशन था, अर्थात इसके अंतर्गत 3 सदस्य थे। कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे पेंथिक लॉरेंस। इसके अन्य सदस्यों में AB Alexander और स्टेफर्ड क्रिप्स थे। स्टेफर्ड क्रिप्स 1942 के क्रिप्स मिशन के अध्यक्ष भी थे। 24 मार्च 1946 को भारत में कैबिनेट मिशन आता है। भारत में कहाँ पर आता है? तो 24 मार्च को दिल्ली में आता है। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? दिल्ली भारत की राजधानी 1912 में बनी थी, क्योंकि 1911 में दिल्ली दरबार का गठन हुआ था। अब इसी के बाद क्या होता है, कैबिनेट मिशन भारत में कांग्रेस, मुस्लिम लीग व अन्य सभी को क्या होता है, संविधान सभा के गठन के लिए स्वीकार करवा लेता है, मतलब अपनी बात को मनवा लेता है। भारत वाले तैयार हो जाते हैं कि हम कैबिनेट मिशन के आधार पर ही अपनी संविधान सभा का गठन करेंगे। तो भारत की संविधान सभा का गठन कैसे होता है? कैबिनेट मिशन के आधार पर। कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? पेंथिक लॉरेंस। जबकि अन्य सदस्यों में कौन थे? AB Alexander और स्टेफर्ड क्रिप्स।
कैबिनेट मिशन ने कहा कि देखो भारत में हम संविधान सभा का तो गठन करेंगे, लेकिन हम कैसे करेंगे? तो इसने कहा कि हम 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट देंगे। 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट देने की बात की। इस प्रकार से भारत में कितनी 389 सीटें निर्धारित की गई। अब 389 सीटों का भी विभाजन हुआ, क्योंकि उस टाइम का भारत 1946 का भारत ना मुख्य रूप से दो प्रांत में डिवाइड था। पहला प्रांत कौन था? देखो प्रांत तो चार कैटेगरी में डिवाइड थे, A category, B category, C category, D category. उसको हम जब भाग एक पढ़ेंगे तो वहां पे पढ़ेंगे। अभी समझिए उस टाइम का भारत जो था, उस टाइम का ब्रिटिश भारत दो प्रांतों में डिवाइड था। पहला प्रांत कौन था? ब्रिटिश प्रांत। ब्रिटिश प्रांत के अंतर्गत वे प्रांत जो कहीं ना कहीं अंग्रेजों के अधीन थे। दूसरा कौन था? दूसरा प्रांत था आपके देसी रियासत। देसी रियासत के अंतर्गत वे राजा थे जो किसी न किसी रूप से अपनी स्वतंत्र सत्ता को बना रखा था। अब भाई जब भारत के संविधान का निर्माण हो रहा है तो ना ही हम ब्रिटेन प्रांत को छोड़ सकते हैं, ना ही हम क्या कर सकते हैं, देसी रियासत को छोड़ सकते हैं। तो कैबिनेट मिशन ने कहा कि देखो हम 10 लाख की जनसंख्या पर सीटें रखेंगे। अब 10 लाख की जनसंख्या पे अब आपकी देसी रियासत की जनसंख्या देख लेंगे और ब्रिटिश प्रांत की। तो पहली बात तो कैबिनेट मिशन ने कितनी जनसंख्या में सीटों को डिवाइड किया था? 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट। और कैबिनेट मिशन ने भारत में कितनी सीटें डिसाइड की? कैबिनेट मिशन ने भारत में 389 सीटें डिसाइड की। अब इन 389 सीटों को भी क्या करना है, दो प्रांत में डिवाइड किया। पहला था आपका ब्रिटिश प्रांत और दूसरा कौन था? देसी रियासत। ब्रिटिश प्रांत को कितनी सीटें मिली? 296 सीटें आपकी ब्रिटिश प्रांत को मिली और 93 सीटें देसी रियासत को मिली। और ये आपके अक्सर एग्जाम में पूछता है कि भैया देसी रियासत को कितनी मिल गई, ब्रिटिश प्रांत को कितनी मिल गई। अब देखो 296 सीटें तो किसको मिल गई? आपके ब्रिटिश प्रांत को। अब इस ब्रिटेन प्रांत में भी आपके चार क्षेत्र कौन से थे? चीफ कमिश्नरी थे, दिल्ली, कुर्ग, अजमेर मारवाड़ का क्षेत्र और बलूचिस्तान का। तो 296 सीटों में से 4 सीटें किसको मिल गई? आपके चीफ कमिश्नरी को। अब भैया भारत में हम संविधान सभा का गठन कर रहे हैं। आपको मैंने सबसे पहले बताया था कि 1938 में, उससे पहले 1935 में जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था जब हम संविधान सभा का गठन करेंगे तो कैसे करेंगे? वयस्क मताधिकार के आधार पर, अर्थात संविधान सभा के सदस्यों को हम क्या कराएंगे? चुनाव कराएंगे। अब बात है कि भैया संविधान सभा के सदस्यों को क्या होगा? चुनाव। अब 389 सीटें थी, 389 सीटों में 296 सीटें तो हमने ब्रिटिश प्रांत को दी और 93 सीटें किसको दे दी थी? देसी रियासत को दे दी थी। अब जब चुनाव कराने की बात आ गई तो ब्रिटिश प्रांत वाले सदस्य तो तैयार थे कि भैया हम तो चुनाव करा लेंगे, लेकिन देसी रियासत बोली कि हम तो चुनाव नहीं कराएंगे, हम अपने यहाँ से जिस व्यक्ति को भेजना चाहेंगे भेज देंगे। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि भैया आपकी संविधान सभा कैसी थी, निर्वाचित थी कि मनोनीत? देखो 296 सीटों में तो हमने चुनाव कराया था और 93 सीटों में क्या हुआ था, देसी रियासत ने अपने यहाँ से जिस व्यक्ति का मन था उसको भेज दिया था।
अब 296 सीटों में हमने चुनाव कराया तो यहाँ तो क्या हुआ, निर्वाचन हुआ, तो यहाँ से जो सदस्य है वो कैसे आए, निर्वाचित होकर आए। लेकिन 93 सीटों से सदस्य कैसे आए, मनोनीत। तो हमारी संविधान सभा कैसी है? हमारी संविधान सभा आंशिक रूप से निर्वाचित और आंशिक रूप से मनोनीत। लोअर पीसीएस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, आंशिक रूप से कैसी है, निर्वाचित, आंशिक रूप से मनोनीत। और हमारी संविधान सभा दोनों है, निर्वाचित भी है और मनोनीत भी। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? देखो चीज़ें हो सकता है कि अभी आपको थोड़ी सी टफ भी लग रही हों, ये बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी। हम क्या कर रहे हैं, जीरो लेवल से डिस्कस कर रहे हैं कि अगर आपने पढ़ी है तब भी आपको बहुत सारे नए पॉइंट मिलेंगे, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो आप समझना चाहोगे तो अच्छे से समझ सकते हो। तो पहली बात हमने क्या समझी कि भारत में संविधान सभा का गठन कैसे हुआ है, कैबिनेट मिशन के द्वारा। कैबिनेट मिशन भारत कब आता है, 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन आते हैं। इस टाइम पर ब्रिटेन में किसकी सरकार थी? अब भैया इस टाइम पे ब्रिटेन में क्या हो गया था, क्लाइमेट एटली की सरकार बन चुकी थी। क्लाइमेट एटली ने जब चुनाव लड़ रहे थे तब उन्होंने कहा था कि अगर हमारी सरकार जीत जाएगी तो हम भारत को स्वतंत्र कर देंगे, भारत के संविधान का निर्माण कर देंगे। अब उधर हुआ क्या, कैबिनेट एटली की सरकार जीत गई। अब उन्होंने ही कैबिनेट मिशन को भारत भेजा था। अब कैबिनेट मिशन को भारत भेजा था तो इसके सदस्य कौन कौन थे? पैंथिक लॉरेंस जो कि अध्यक्ष थे, इसके साथ साथ स्टेफर्ड क्रिप्स थे और एवी अलेक्जेंडर थे। कैबिनेट मिशन के द्वारा ही भारत में क्या हुआ था, संविधान सभा का गठन हुआ था। अब एक क्वेश्चन पूछेगा, कैबिनेट मिशन ने मुस्लिम लीग के पृथक पाकिस्तान की मांग को स्वीकार किया था कि नहीं? ना, कैबिनेट मिशन ने मुस्लिम लीग की पृथक पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार कर दिया। जबकि इससे पहले 1942 में क्या होता है, 1942 का क्रिप्स मिशन क्या होता है, कैबिनेट 1942 की क्रिप्स मिशन ने क्या कर लिया था, पृथक पाकिस्तान की मांग को स्वीकार किया था, लेकिन कैबिनेट मिशन ने अस्वीकार कर दिया। तो भारत के संविधान सभा का गठन कैसे होता है, कैबिनेट मिशन के आधार पर। कैबिनेट मिशन ने 10 लाख की जनसंख्या पर सीटों को डिवाइड किया था। 10 लाख की जनसंख्या पर डिवाइड करने पर कितनी सीटें निश्चित हुई थी, 389 सीट। 389 सीटों में से आपको ब्रिटिश प्रांत को कितनी सीटें मिली थी, 296। 93 सीटें किसको मिल गई थी, देसी रियासत को। और 4 सीटें हमने किसको डिवाइड कर दी थी, चीफ कमिश्नरी को डिवाइड कर दी थी। अब इसके लिए क्या हुआ भैया, हमने 296 सीटों के लिए चुनाव कराया। अब चुनाव कब हुआ, अगस्त 1946 में चुनाव के परिणाम आ जाते हैं। अब जब चुनाव के परिणाम आते हैं तो 296 सीटों में से 208 सीटें तो मुस्लिम लीग को मिल जाती हैं, 208 सीटें तो कांग्रेस को मिल जाती हैं, 73 सीटें आपके मुस्लिम लीग को मिल जाती हैं, 15 सीटें आपके अन्य दलों को मिलती है, जिसमें 8 सीटें क्या होती हैं आपके छोटे दलों को मिलती है और 7 सीटें क्या होती है निर्दलीय उम्मीदवार को मिल जाती हैं। अब भैया कांग्रेस के साथ ही मुस्लिम लीग तैयार क्यों हो गई थी? मुस्लिम लीग को लग क्या रहा था कि भैया हमें तो चुनाव में अच्छी खासी सीटें मिलेंगी, लेकिन जैसे मुस्लिम लीग को 73 सीटें मिली, मुस्लिम लीग ने तो ड्रामा कर दिया कि नहीं नहीं, इन्होंने तो हमारे साथ चुनाव में धोखाधड़ी कर दी है। और 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग एक दिवस मनाता है। कौन सा दिवस था? प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, डायरेक्ट एक्शन डे। तो मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया था? प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। लेकिन हमारी संविधान सभा का गठन हो गया। अभी देखो चल क्या रहा है 1946, अभी हमारा क्या हुआ, विभाजन नहीं हुआ। तो मुस्लिम लीग भी हमारी संविधान सभा का सदस्य है, मुस्लिम लीग के भी सदस्य हमारी संविधान सभा से जुड़े हुए हैं। विभाजन तो हमारा कब होगा? 1947 में। तो 1947 में क्या होता है, आपका विभाजन होगा, तब मुस्लिम लीग के सदस्य संविधान सभा को छोड़ेंगे। इस प्रकार से हमारी संविधान सभा का गठन हो जाता है। संविधान सभा आंशिक रूप से निर्वाचित थी, आंशिक रूप से मनोनीत। अब 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक होती है। अब जब पहली बैठक होती है तो भैया कोई तो काम करेगा, अब किसी न किसी को तो अध्यक्ष बनाना था। तो पहली बैठक में हम पहले से तो डिसाइड नहीं कर पाए थे कि अध्यक्ष किसको बनाएं। तो हमने कहा जो व्यक्ति सबसे वृद्ध है, तो उस टाइम पर सच्चिदानंद सिन्हा सबसे वृद्ध थे, तो हमने उन्हें क्या कर दिया, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बना दिया। पहली बैठक होती 9 दिसंबर 1946 को, जिसमें संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बना देते हैं सच्चिदानंद सिन्हा को। संविधान सभा की पहली बैठक का संबोधन किसने किया था? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने संविधान सभा की पहली बैठक को संबोधन दिया था, अर्थात भाषण दिया था, उसको संबोधित किया था। अब देखो संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर को होती है, इसके बाद आपकी 10 दिसंबर को भी होती, 11 को भी होती, 12 को भी होती, 13 को होती है। लेकिन हम कौन कौन सी बैठकें पढ़ते हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण होती हैं। 9 दिसंबर की बैठक में हम क्या करते हैं, सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बना देते हैं। इसके बाद हमारी अगली बैठक होती है 11 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946 की बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष बना देते हैं। इसी के साथ साथ HC Mukherjee को संविधान सभा का उपाध्यक्ष बना देते हैं। BN Rao को संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार बना देते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है अक्सर कि भैया संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था, उपाध्यक्ष कौन था, उपसभापति कौन थे, ऐसे क्वेश्चन पूछता है, इसलिए पता होना चाहिए। तो संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसको बनाया था? पहली बैठक में 9 दिसंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा को। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष बनाया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। संविधान सभा का उपाध्यक्ष बनाया था SC Mukherjee को। देखो सबसे पहले हम SC Mukherjee को बनाया था, इसके साथ साथ बाद में हमने VT Krishnamachari को भी उपाध्यक्ष बनाया था। तो उपाध्यक्ष में अगर SC Mukherjee का नाम ना हो तो VT Krishnamachari को भी बनाया था। तो सबसे पहले तो हमने SC Mukherjee को ही बनाया था, लेकिन इसके बाद हमने कहा कि मान लो उपाध्यक्ष बनाते क्यों है कि भैया किसी दिन अध्यक्ष ना हो तो उपाध्यक्ष काम कर ले। अब किसी दिन ऐसा हो जाए कि उपाध्यक्ष भी ना हो तो हमने एक और उपाध्यक्ष बनाया था।
अपनी संविधान सभा के हमने दो उपाध्यक्ष बनाए थे। पहला उपाध्यक्ष बनाया था एस.सी. मुखर्जी को, दूसरे उपाध्यक्ष किसको बनाया था? वी.टी. कृष्णमाचारी को। ये दोनों क्या हुए थे? निर्वाचित हुए थे। लेकिन फ्रैंक एंथनी को हमने मनोनीत किया था। मनोनीत का मतलब होता है कि भैया ये चुनाव में भाग नहीं लिया था। और क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपके संविधान सभा के पहले उपसभापति कौन थे? कई बार उपाध्यक्ष ना के पूछ लेते हैं उपसभापति। तो उपसभापति कौन थे? उपसभापति भी आपके फ्रैंक एंथनी थे। 3 पॉइंट समझ में आए कि नहीं? जिसे हम कहते हैं कि आपका राष्ट्रपति क्या होता है? काम कर रहा होता है, संघ का प्रमुख होता है, लेकिन राष्ट्रपति नहीं है तो उसकी जगह काम कौन करेगा? उपराष्ट्रपति, कार्यवाहक राष्ट्रपति होते हैं। अगर मान लो उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो कौन काम करेगा? सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठतम न्यायाधीश। हमने एक और कंडीशन रखी कि भैया सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठतम न्यायाधीश भी ना हो तो कौन काम कर लेगा? सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं है। देखो पहले राष्ट्रपति की जगह काम कौन करेगा? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति नहीं है तो काम कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अब मान लो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी उस दिन नहीं है, तब काम कौन करेगा? वहाँ का वरिष्ठतम न्यायाधीश। वही चीज हमने अपने संविधान सभा में पहली बार संविधान सभा के अध्यक्ष बनाए थे सच्चिदानंद सिन्हा, दूसरा संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष बनाया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। इसके बाद संविधान सभा का पहला उपाध्यक्ष हमने निर्वाचित किया था एस.सी. मुखर्जी को। इसके बाद उपाध्यक्ष बनाया था हमने वी.टी. कृष्णमाचारी को। इसके बाद फ्रैंक एंथनी को संविधान सभा के उसमें उपसभापति या उपाध्यक्ष के रूप में मनोनीत किया था। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भैया मनोनीत उपाध्यक्ष कौन थे, तो मनोनीत उपाध्यक्ष थे फ्रैंक एंथनी। तो आज हमने क्या किया, कैबिनेट मिशन के बारे में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस किया। अब कल की क्लास में हम संविधान की बैठकों के बारे में डिस्कस करेंगे। हो सकता है कि आपको लग रहा हो कि टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। देखो इसमें बहुत सारे ऐसे बच्चे जो पहली बार polity पढ़ रहे हैं, तो चीज़ें उन्हें भी समझ में आनी चाहिए। बहुत ज़्यादा हम क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे और इन सब के नोट्स और PDF Telegram channel पे मिलते हैं, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए। पढ़िए, मेहनत करिए।